Hey guys, welcome to Success Dilip, मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आप सभी कैंडिडेट के लिए गुड न्यूज़ है, फाइनली ECIL की तरफ से परमानेंट सरकारी नौकरी की ज़बरदस्त वैकेंसीज आ चुकी है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। That is great opportunity. परमाणु ऊर्जा विभाग की तरफ से ITI technician grade 3 वालों के लिए परमानेंट सरकारी नौकरी की वैकेंसी निकाली गई है, जहां पर डिफरेंट ITI के वेरियस ट्रेड के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ये टोटली सरकारी नौकरी होगी, परमानेंट जॉब्स होगी। ECIL यानी कि electronic corporation of India limited. तो चलिए guys, detail notification wise discuss करते हैं कि कौन कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, eligibility condition, selection process, application process वगैरह आपकी क्या होने वाली है। Let start now. आगे बढ़ने से पहले चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और इसी तरह बेहतरीन जॉब्स अपडेट पाने के लिए टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें। साथ में अपना ट्रेड, अपना ब्रांच हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो गाइज ये है आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जो कि एक शॉर्ट नोटिफिकेशन के रूप में अभी जारी किया गया है। ये एक शॉर्ट नोटिफिकेशन है और अपकमिंग एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में ये नोटिफिकेशन पब्लिश की जाएगी। Then official notification, पक्का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, ध्यान रखना। नोटिस देख लो, electronic corporation of India limited, government of India enterprises, atomic energy यानी कि वही आपका डिपार्टमेंट परमाणु ऊर्जा विभाग के अंडर में आता है और यही आपका सर्कुलर जारी की गई है। टेक्नीशियन ग्रेड 3 जो कि WG grade 3 के अंडर में आता है, ये आपकी नौकरी होगी और टोटली ये परमानेंट नौकरी होगी। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट बेसिस पे डिफरेंट रेट के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सैलरीज की मैं बात करूं तो इसका बेसिक पे स्केल होता है 20,480 रुपये। ये बेसिक होता है जिसमें कि TA, DA, HRA and different आपकी पर्क्स जोड़ता है, क्योंकि एक आपका परमाणु ऊर्जा विभाग है, पब्लिक सेक्टर की डिपार्टमेंट है, तो अच्छी खासी सैलरी मिलेगी। ट्रेड देख लो, फर्स्ट ऑफ ऑल ट्रेड की सबसे ज़्यादा वैकेंसी यहाँ पर फिटर की निकाली गई है। मशीनिस्ट की टोटल 7 पोस्ट है, इलेक्ट्रिशियन वालों के लिए 6 पोस्ट है और इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए 7 पोस्ट है। यानी कि ज़्यादा वैकेंसी तो नहीं है, बट ECIL की तरफ से बहुत दिनों के बाद अगर मैं बात करूं 2024 में पहली बार परमानेंट की वैकेंसी निकाली गई है। पहले 1100 पोस्ट पर जो रिक्रूटमेंट आई थी वो पोस्ट सिर्फ इलेक्शंस के लिए निकाली गई थी और अभी तक उसकी ज्वाइनिंग करंटली फाइनली हो चुकी है। ओके, बट 2024 में परमानेंट की वैकेंसी ये पहली बार है, सो ज़रूर अप्लाई करना। बट रिस्ट्रिक्शंस देख लो कि ओपन मार्केट में अप्लाई कौन कर सकता है। ITI pass out candidate apply कर सकता है। फर्स्ट ऑफ ऑल 10th पास होनी चाहिए, प्लस ITI की सर्टिफिकेट होनी चाहिए। ITI जो चलेगा NTC national trade with NAC, यानी कि लगभग लगभग आपका कम से कम NAC experience ज़रूरी, सॉरी आपके I mean apprenticeship ज़रूरी है, कंपलसरी है। कहीं से भी आपने अप्रेंटिसशिप कर रखी हो बेशक आप अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर ITI के स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते हैं। कुछ वैकेंसीज होगी मैन्युफैक्चर प्रोसेस में, अगर आपके पास 1 ईयर की रिलेवेंट एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ओके, अगर आपने 10th पास करके ITI किया है और अप्रेंटिसशिप किया है तो बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। अब ये चीज़ भी ध्यान रखें, ITI करके अप्रेंटिसशिप एलिजिबल है, बट का जो 10th पास किए हुए हैं प्लस अप्रेंटिसशिप है या फिर प्लस एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो डिफरेंट सेक्टर यहाँ पर एलिजिबल होने वाले हैं। एज लिमिट 18 से 27 साल के कैंडिडेट एलिजिबल होंगे। Then age relaxation proper मिलेगी। ST SC वालों को 5 एंड OBC वालों को 3 इयर्स का, प्लस कॉन्ट्रैक्ट लेबर जो आपके इनके अंडर हैं 40 साल का एज रिलैक्सेशन यहाँ पर आपको मिलेगी। जो कॉन्ट्रैक्ट में वैकेंसी निकाली गई थी ना 1100 पोस्ट पे, अगर वो कैंडिडेट अप्लाई करोगे तो आपको 40 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। ऑनलाइन फॉर्म 23 मार्च से शुरू होगी, तो अभी डेट है आपके पास, ज़्यादा दिन टाइम नहीं, 2 से 3 दिन में उसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगी। और इसकी लास्ट डेट है अप्लाई करने के लिए 13 अप्रैल 2024। ओके गाइस, तो ये फुल्ली अपडेट है और ऑफिशियल एक शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी की गई है जिसकी डेट 23 मार्च से शुरू होगी। जितने भी स्टूडेंट हैं एलिजिबल हैं, अप्लाई करने के लिए तैयार हो जाइए और तैयारी शुरू कर दीजिए परमाणु ऊर्जा विभाग में परमानेंट जॉब्स के लिए। बात रही इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में, इसकी एग्ज़ाम सिलेबस के बारे में, एग्ज़ाम सिलेबस क्या होगा, क्या विदाउट एनी अप्रेंटिसशिप अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते, तो इसकी जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगी ना तो उसमें डिटेल आपको बता दिया जाएगा। और जैसी ऑफिशियल पब्लिश होती है तो मैं आपके लिए वीडियो लेकर आ जाऊंगा, तो उसके लिए टेंशन ना है। और फॉर्म कैसे फिलअप करनी है ये भी मैं आपको बता दूंगा। ओके गाइस, तो होपफुली सारी चीज़ें समझ आ चुकी होगी। कुछ एक्स्ट्रा डाउट है तो कमेंट करके आप बात कर सकते हैं। वीडियो अगर यूजफुल लगी हो so please like share and subscribe जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।